जेशीराम वंदे मात्रम कैसे हैं आप सभी आज बहुत सेंसेशनल टॉपिक योपर चर्चा करेंगे हम मोरा जो की है रोजगार उसी से आज के समय के जितनी भी टॉपिक हैं चाहे वो किसानों का हो चाहे वो पालिटिक्स का हो चाहे वो इकनोमी का हो सभी इस से एस्सेटेड है तो आज आज आए जो भी ऑनलाइन है और आज हम मन की बात करेंगे भारत की बेटी वर्शा जैन से ही साथ रोजगार के उपर जी हां आप कहिंगे कि रोजगार का टॉपिक ही क्यों लिया आपने वर्शा जी आज क्योंकि किसान आई हुई है रोट पर आपको पता है बेटा कर में ने करें देरा कर झा उयुक्त किसान एंटर नहीं होँगे क्यों कि इसके अंदर जो यह सम्व है इसमें किसान कॉल है लेकिन यहे बहुत सारे एसे करेंन देश के लिए लिए का लिए इसमें बहुत कम है 熟Mr. ‫,- आह जो इसमें और नियूज के लिए यृक़् चित तत्व गुसे हुए हैं अंजली चौदरी जी जैशी राम जी कैसे हैं या किसान गरीब क्यों है क्यों किसान को बार-बार भीक मांगनी पड़ती है सरकार से सरकार के उपर हावी क्यों नहीं हो पाता किसान जब कि वो अंद आता है कोई बताएगा मेरे को ये बात कौन ब एक या करते लिए भीक तो इतना पमान क्यों हो रहा है अंदाता को अपने लिए वागनी परती है क्या अन दाता का ही ये मकसद है कि वो इतना बवाल कर रहे हैं, सडकों पर निकले हैं, उसमें कितने किसान हैं, कितने ब्रश्टाचारी लोग हैं, मिले हुए हैं, कितने politicians हैं उसके इंदर, क्या ये politics खेली जा रही है, क्या किसान सच में ये चाहते हैं, क्या रोजगार एक ऐसी चीज है जो किसान नहीं पैदा कर सकता, वो किसान जो की हल चला कर हम सब का पेड़ भर सकता हैं, वो किसान क्या रोजगार पैदा नहीं कर सकता, बताईए आप, जवाम मांगती है भारत की बेटी, मैं तो कहुँगी कि दुनिया के सारे रोजगार सिरफ और सिरफ किसान पैदा करता है, जी हाँ, अगर किसान नहीं होता तो कोई रोजगार नहीं होता बिना अनुप जाए ना तो हल बनते ना लोहारों का काम चलता ना कोई कार खाने बनते जो आप पिक्चर देखने जाते थे ना कोरोना से पहले उसके अंदर पॉपकॉन लेकर खाते थे 300 रुपे का पैकित 30 रुपे किलो बिखता है वो किसान का मक्का जानते ना आप और किसान तब भी रोड पर है तब भी भी मांग रहा है तब भी किसान नियाये के लिए गुहार लगा रहा है चाहे अपनी मर्जी से चाहे किसी के भैकावे से चाहे किसी की बातों में आकर क्यों है ऐसा क्यों किसा इतना लाचार है क्यों है किसान लाचार बताइए हम और आप एक वोट देते हैं कोई आकर खड़ा हो जाता है एक विट्टी आके खड़ा हो गया उसने कहा मैं यह हूं मेरा बाप इतना बड़ा पॉलिटीशन सा अब जहें जेल में बैठा है क्या फरक पड़ता है लेकिन मैं मैं देश को बहुत आगे ले जाओंगा किस बैसिस पर मैं रोजगार दूंगा एक व्यक्ति जो कि स्रफ 30-32 साल का है वो दुनिया को पूरे भारतवर्ष के 12 करोड़ लोगों को विहार की पूरी जनसंख्या को आगहा करता है उसको बुलाता है आजो हो मेरे पास मैं तुम रोजगार दूंगा तुम मुझे वोट दो मैं तुम्हें रोजगार दूंगा कितना असान है बीचना पॉलिटिक्स को भी वोट को खरीदना कितना असान है मैं तुम्हें रोजगार दूंगा तुम मुझे वोट दो मैं तुम्हें रोजगार दूंगा अरे रोजगार ना पेपर वेट मेरा हाथ पेपर वेट है पेपर पर आप हाथ रख देंगे तो पेपर नहीं उड़ेगा क्या काम करता है पेपर वेट पेपर को उड़ने से भी रोकता है वह काम आपका चश्मा कर सकता है आपका मोबाइल कर सकता है आपकी शाही के दवात कर सकती है लेकिन फिर करकर पेपर वेट बेच कर बेचना आना चाहिए हर चीज बिकती है और सबसे बड़ी बात जिसको बेचेगा उसमें कोई नुक्स नहीं निकाल सकता प्रोड़क्ट कभी फेल नहीं हो सकता उसमें कोई खराबी नहीं आ सकती चीज ऐसी बेचो इसके आवास कम कर दीचे वो आपकी आवाज हो विकाव होनी चाहिए उसके अंदर इतनी ताकत होनी चाहिए गंजे को कंगी बेचने वाली बात हो गई पेपर वेट बेचना गंजे को कंगी बेचने वाली बात हो गई यह कहकर कि मैं तुम्हें रोजगार दूंगा तो मुझे वोड़ दो किसान आया है क्यों नहीं वो अपने बच्चों को कोई ऐसी शिक्षा देता कोई ऐसा माध्यम देता कोई ऐसा हुनर सिखाता कि वो किसान के प्रोड़क्ट को ही यूज करके उस प्रोड़क्ट को लखों में बेच कर उस किसान को कहीं का कहीं कर दे खेट की मिटडी से उसे राजा बना दे इतनी ताकत आदमी के अंदर इस हाथ के हुनर में है इंसान के अंदर इतना हुनर बसा हुआ है कि वो खेट में पैदा हुआ एक किलो बाज़रा को भी कई गुना रेट पर बेजकर महल खड़े कर सकता है सिर्फ और सिर्फ इंसान की ताकत होनी चाहिए, शक्ति होनी चाहिए, सोचने की अपने अपड़ हिम्मत होनी चाहिए बोल दिये क्या कहते हैं आप, मेरी बात से आप सहमत है किसान का अनाज उकता है गेंउं उकता है खेत में कमपनिया उसको खरीद लेती है दलालों के थूरू वो बेचता है उसको खरीद लिया जाता है सरकार के तथा कतित दलानों के दौरा उसके बाद उसको गुदामों में रखा जाता है उसको सडा दिया जाता है सडाने के बाद बता दिया जाता है कि इसकी इतनी वैल्यू रह गई सरकार को कुछ नहीं दिया जाता है क्योंकि उसकी वेल्यू खतम कर दी जाते हैं यह सड़ा दिया जाता है उसको शराब की कंपनियों को बेच दिया जाता है उसे बेर बनाने के लिए कई गुना रेट पर और उससे बनी हुई बेर कितनी महेंगी मिलती हैं यह उती है दिमाग की ताकत हुआ हम और आप सब जानत बताएं गितना ने खाए बताएं और जो लोग यह वोट मांगते हैं किसी भी बात पर चाहे रोजगार के माध्यम से चाहें किसी भी बीचीज को मुद्दा बनागा जो वोट मांगते हैं कि उन्होंने कभी भी अपनी मान की मार ख़ाई हैं ब ajudar की अर्द में फ्री हो जाती थी अचानवान बना लिए उसके बाद सारी बहुर बैटती होती थी मैलाओं की आपस में गपशप हुआ करती थी का करती थी आज तो मैंने उसको बड़े अच्छे से कूटा दूसरी कहती थी कितने दिन चलेगा अब वो वो किती कम से कम चार दिन तो बिल्कुल ठीक रहेगा अच्छा चार दिन अरे उसके बाद फिर कूट पीट उसके ना और जब पच्चा सुचता था चलो काम हो चुका डन जाओं कमरे में रोलू थोड़ा सा सुस्तालूं नहीं से कॉलर पकड़ कर खशिटा जाता था फिर पूछा जाता था बोल आप करेगा ऐसा करेगा इसा करेगा ऑध करेगा बच्चे करsided करूंगा है कि करने के लिए सजापाद चुके हैं वो बच्चे कभी भी चाहें वो किसी भी शेत्र में जाएं मैं तो कहती हूं वह पॉलिटिक्स में जाएं या कहीं पर भी जाएं वो कभी मात नहीं खाएंगे ना कभी दुखी होंगे ना किसी और को दुखी करेंगे क्योंकि उन्हों ने इतना दुखी होकर देख चुका है पहले से और यह जो नए नए रंगरूट आ रहे हैं ना लैपोटिजम की अउलाद परिवारवाद की अउलाद की मेरा बाप था इतना बड़ा नेता सीएम था चल वो जेल में हैं तो क्या हुआ मैं तुम्हें रोजगार दूँगा आ जाओ मुझे वोड़ दो मितिश कुमार मैं तुझे दो दिन भी सीट पर नहीं बैठने दूँगा मेरे को सिरफ कितने वोटों चाहिए कितने लोग चाहिए एव दो तीच तो ये सब इन सब की बातों में बिल्कुल नहीं आना एंपी में उचका बिहार में उचका अब जहां जहां भी रह गए हैं महां के इलेक्शिन में जो भी रोग हैं थोड़ा सा अपना दिमाग यूज करिएगा जो भी नए रंग रूट खड़े हो रहे हैं परिवारबाद की अलाद हैं या फिर वोट खरीद रहे हैं आपकी भ कि यहीं होथा कि रोजगार पैदा करने के लिए हाथ में जुरूत्ति नहीं हो थी बड़े बड़े जितने भी धन्ना शेयर हैं ना जितने बड़े लेकर बैठे हैं जो बड़ी बड़ी रियासаксतें लेकर बैठे हैं उन्होंने को दिंदी नहीं ले रखी सिरफ अनुभव उनका उनकी मेहनत और उनकी पैसा कमाने की शक्ती तकत उनकी सोच उनको यहां तक लेकर आए ये बात वो आपको कभी नहीं बताएंगे तो कभी भी किसी की बातों में आका अपनी दुखती रख को छड़ने मत दीजेगा कि उन्होंने आपके दुखती रख छेड़ ली कि इन मैलाओं के लिए बात कर दी कि हम मैलाओं को अद्धार करेंगे मैलाओं के लिए ये नहीं होने देंगे मैलाओं का वो नहीं होने देंगे और आप हमें वोट दो, क्यों मैलाओं में कम ताकत है, किसी से कम समझ रखा है क्या हूंको, आजो जड़ मैदान में, दस को एक एक जड़ना देख लेगा, है ना, तो अपने किसी भी छोटी सी मानसिक ताकत, जो आपकी एक कमजोरी होती है, उसको किसी की ताकत मत बनने दीजिए, अपने उपर भरोसा कीजिए, सामने वाले को देखिए, परकिए, जानिये, और फिर उसके बाद, उस पर भरोसा करने की सोचिए, जिहां सिर्फ सोचि किसी की बातों में बिलकुल मत आएगा क्यूंकि जब तक आप अपने घर में नदेखें अपने परिवार में नदेखें जो हगोा है देश के लिए ना देखें जो एक खके रखें देश की बीमारी योग 있다고 है किया हुह रहा है क्या कारण है किस वज़े से हुआ, इसकी रोब थम कैसे हो सकती है, क्या मैं भी कुछ कर सकता हूँ सब कुछ जान कर, समझ कर, उसके बाद ही कोई निर्ने लीजेगा तो दीश इतनी बड़ी-बड़ी समस्याओं से जूझ रहा है, हम लोग इतनी बड़ी-बड़ी समस्याओं से जूझ रहे हैं जूझे हैं और जूझते भी रहेंगे, लेकिन खुशी-खुशी, क्योंकि हम अपने आप पर पूरा भरोसा है अपनी ताकत पर, अपनी सोच पर और अपनी विद्वता पर, अपनी अकल पर, अपनी समझधारी पर वो भरोसा हमेशा कायम रखिए और दुनिया फत्ह कीजिए दुनिया फत्ह करने का मतलब यह नहीं है कि आप नेता बन जाएं और नारे लगाएं और सब को अपने पीछे चलाएं, ऐसा बिलकुल भी नहीं है दुनिया फत्ह करने का मतलब है कि हम खुश हैं, हमारे आसपास हम खुशियां फैलाते हैं हम किसी को देखकर ना दुखी होते हैं, ना किसी को अपने को दुखी करने देते हैं सिर्फ इतना ही हमको करना हैける बहुत हैं हैं इसा है अंकत की और कॉन आई है के इसकी पतेर जी जैसी राम जी गुर्विंदर सिंग जी सिस्रेकाल जी आज तो बहुत बहुत बदाई हो आज गुरु पूर्णिम भी है गुरु नानक देव जी जिनकी सबी बातें उनकी एक एक बात पर हम चलने की कोशिश करते हैं उनकी राहों को देखते हैं और उनके जैसा बनने की कोशिश करते हैं आप सब को बहुत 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 बदाई हो गुरु पर की आज मौसम बहुत अच्छा हो गया क्योंकि गर्मिया और मोस्ट फुली तरह चली गई है हलकेल की सर्दी का आगाज हो गया और यह मौसम मुझे बहुत अच्छा लगता है मुझे गर्मिया बिल्कुल नहीं पसंद बाकि सारे मौसम पसंद है किसान हमेशा अपने पैर पर खुल हारी मारता है क्यों मारता है किसान से बढ़कर कुछ भी नहीं किसान है तो दुनिया है उसकी वज़े से ही सारे उद्योगदंदे है किसान ना हो तो सारे उद्योगदंदे बंद हो जाए सारी मशीनरी पर ताला लग जाए सारी कंपनियां बंद हो जाएं कुछ भी नहीं बचेगा कि इंसान को ये बात समझानी पड़ेगी उसे किसी से कुछ मांगना नहीं है वो तो दाता है उसे तो सिर्फ देना है और सबको उसके पैर पूझने है चाहे बल से छुआ है वो अपने सब को अपने पैर चाहे वो कैसे भी छुआ है उसके पैर सबको छुने ही पड़ेंगे उसके पैर छुए बिना किसी का जीवन ही नहीं अंधेरा ही अंधेरा है चारो तरफ सौरप सिंग जी जेशी राम जी कैसे हैं आँ रिचना तनेजो जी जैशी राम जी अनुधा राधा शर्मा जी मेरी प्यारी बहन जैशी राम जी मेरा नहां आपका नंबर में सो गया अनुधा जी मुझे आपका नंबर चाहिए बात करनी थी बहुत दिनों से बात भी नहीं और मुझे कुछ बात भी करनी थी मेर को आपका झी विजि रम कमाह जी किनमाः जी कंदन कमाहर जी विजय लक्षमी मश्शमय जी जी रम जी कैसी है प्यारी बेहन। और क्या हाल है आपके भीहार में सुनियल च्रुहान जी कैसे है सुनियल जीॉu जैशी राम जीौ पःवन कुमार जी tôi हैं हैं आप अंझली होड़ी मेरीा किया हैजी राम अँछान जी जाए शीराम नमोजकर भारत किया अप सभी को मेरा नमस्कार खरीश ग्रोवर जी जाए शिराम जी फिरीकौर सुछी सुछा साखे सी बहुत बहुत बदाई है गुरु पर्व की जे शीराम आपको धेर सारी बदाई गुरु पर्व की और क्या करा आप सुबह से बंगा साहिव में होंगे आप सब में को बहुत मिस किया मैंने यह आज आपको इसमें एक और मैंने यह दिखा है इसमें लिखा है देश का स्वाब पाफिके मानी किसान खेतों में है आपका किसान बुडाडी ग्राउन में और कॉंगरेश का किसान सिंधू पॉर्डर पर है। इसा कैसे हो सकता है। तो हो ही नहीं सकता है ऐसा हुना तो पाफ है। तो इस तरह की बातें मुलाकातें धेरो आएंगी। कि बहुत कुछ सुनेंगे आप दुनिया सुनाएगी लेकिन विश्वास किसका करना है अपने दिल और धिमाग का खबरों का नहीं अच्छा मैंने एक कहानी बढ़ी थी बहुत अची कहानी उसमें लठ चलते हैं और कई लोग तो लठों की भाशा ही जानते हैं जैसे मैंने बताया ना आपको मार पिटाई की भाशा जो माय करा करती थी मारा कूटा करती थी बच्चों को लेकिन लठ वाली एक कहानी सुनाती ह उसमें जाने आने का एक रास्ता था तो जो रास्ता था ना तो जमिदार ने उस रास्ते पर एक लट बाज को बिठा रखा था पैलवान को तो उससे ना जो भी आयाता जाता था ना उससे पैसा मांगते थे जो पैसा देता ठीक या ने तो लट मर के भगा देते थे फिर क्या हुआ जो जमिदार था वो मर गया उसके बेटे ने एक और रास्ता बना दिया उस रास्ते से आने जाने वालों पर कोई रट की बरसात नहीं होती थी कोई किसी को लट नहीं मरता था लेकिन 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 लोगों को लटकाने की इतनी आदत पर चुकी थी कि लोग बाग फिर भी उसी रास्ते से जाने की कोशिश करते थे तो ये बाती होती है ये आदते होती है ये सिर्फ और सिर्फ हमारी आदते हैं दूसरा रास्ता होते हुए भी हम उसी रास्ते पर जाते हैं उन्हीं राहों को चुलते हैं चाहें उन पर कांटे हैं क्योंकि हमें उसकी आदत पर चुकी होती है यही हमारे किसानों के साथ हो रहा है उन्हें अपनी मांग मंगवाने के लिए न्याय मांगने के लिए हाथ जोडने की आदत पड़ चुकी है किसानों को बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा कि वो कौन है वो दाता है वो इश्वर के बाद सबसे बड़ी चीज़ है इस धर्टी पर उन्हें मांगने की जरूरत ही नहीं है और यह जो मांगा पीटी हो रही है यह सिर्फ और सिर्फ ध्यक है इन्हें बर गर लाया जा रहा है इनके अंदर तातों त olduğunu हुस्य हुए है आप फिल्म जो टी वी में दिखाई दे रहे हैं उसमें देखेंगे या खबरों में देखेंगे या जो फोटोज में देखेंगे कि आपको पता लगेगा कितने किसान हैं और कितने अनोंचित लोग हैं जो कि किसान More कि आपको नहीं है किसानों को बरकलाया जा रहा है अपनी बात मनवाने के लिए फो राजनी ठीकी कारण एंश के लिए पॉलिटिक कारण है कुछ धरम से रिलेटेड है कुछ पॉलिटिक से रिलेटेड है कोई भी कारण किसानों का कारण नहीं है वो आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं क्यों कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं ये भी जानते हैं क्या होगा क्या नहीं होगा ये भी जानते हैं जब अंजाम पता है तो फिर क्या डरना तो दूसरा रास्ता चुनिए मैं तो कहती हूँ अगर मेरे किसान भाई भी ये देख रहे हूँ तो फौरण सचेत हो जाएं और ये जान लें कि वो जिसका साथ दे रहे हैं जिसकी आवास पर चल रहे हैं वो आवास उनके फेवर में तो बहुत अच्छा होगा विश्पारिक जी विशुपरकाश जी विश्नुपरकाश जी जैशी राम जी जय हिंद जय भारत हरिश ग्रोबर जी जैशी राम जी और कौन रहे गया विवेक राज जी विवेक राज जी कैसे हैं आप जैशी राम जी और कौन है इम्रान जी इम्रान जी आदाब दन्यवा जेशी राम आदाब जी सूरे राना जी नमस्कार कैसे हैं आप बहुत कुछी आप सबसे मिलकर और बहुत अच्छा लगा शाम हो गई है और मेरे सामने जो यह मंदिर है देखें बुर्ज दिखाई दे रहे हैं आपको लक्षमी नर मंदिर है यह बहुत ही शानिदार और यह जो पीछे है यह जो दिखाई दे रही है यलो कलर की बीडिन यह T भीड़ देवता इस समय मैजू-बजू खढे जाले हैं और यह जो जाले साथ कि श्लू-दिश्खा के रहना अस्थवा बीड़िंग को तो सभी भगवान, सभी देवता इस समय मेरे आजू बाजू खड़े हैं और यहां से गुर्द्वारा नानक प्याओ भी जादा दूर नहीं है तो गुरुदेव नानक जी भी मेरे साथ ही है तो सारे जब प्रभू मेरे साथ हैं, आप लोग मेरे साथ हैं तो मेरी वाणी में क्या कटुता हो सकती है, कुछ गलत बोल सकती हूँ मैं नहीं बोल सकती ना सीमा बेन कैसी हैं सीमा बेन और यह हैं भागवत गातम जी, भागवत जी कैसे हैं आप जैशीराम जी तो भजनों की आवाज मेरे कानों में गुंच रही है, मंदिरों से आवाजे आ रही है और सारे ही देवता, चाहें वो मावीर बगवान हो, चाहें वो विश्णो जी हो, चाहें वो लक्षमी जी हो, चाहें वो ब्रह्मकुमारी आश्रम का ओम हो, चाहें वो शिवजी महाराजो, सब ही मेरे आजू बाजू में हैं, और मैं बहुत बगवन हूँ कि मैं प्रभू और प्रभू के बंदों के साथ इस समय हूँ, आप सभी मेरे साथ हैं, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए, और मेरी बात अगर आपको ठीक लगे, उचित लगे, अगर आपको लगे कि हाँ, कई बार ऐसा होता है कि हमारे दिल और दिमाग पर पट्टी बन जाती है, हमें सही दिखाई नहीं देता, सामने सब कुछ सही होते हुए भी हमें सही दिखाई नहीं देता, वही हमारे भाईयों के साथ, हमारे किसानों के साथ इस समय हो रहा है, अगर आप ये बात वारल कर सकते हैं, उन्हें समझा सकते हैं, कि वो क्या है, उन्हें किस अनिदात आको। ये बात समझानी बहुत ज़्यात है जरूरी। भागवत गौतम जी। बागवत जीएि में तो आप सब के विचाहर जानने के लिए यहां पर आईू आप सब के मन की बात को जानना चाहती हूं। मैं तो कुछ भी नहीं जानती। मैं तो नादान हूँ, आप सब विद्वान है, आप बताएए, आपके विचार जानने की कोशिश कर रही हूँ मैं आप, लता करोटिया जी केसी है मेरी भेन, जै शीराम, वंदे मातरम, बहुत अच्छा लगा, आप सबने समय निकाला, मुझे सुना, और अगर बात सही लगी हो, इसमें थोड़ा सा भी लॉजिक दिखाई देता हो आपको, तो जरूर इसे शेयर कीजिएगा, ताकि शायद बहुत सारे लोगों का भला हो जाए, और रही रोजगार की बात, मैं चाहूं, तो जंगल में भी सोयों रोजगार पैदा कर सकते हूं, बिना धन लगाए, औ और सिर्फ रोजगार ही नहीं पैदा कर सकती, उससे एक रोजगार से हजारों लोग जोड़े जा सकते हैं, सिर्फ मैना चाहिए, होना चाहिए, और सहन शक्ति चाहिए, अपने उपर विश्वास तो चाहिए ही चाहिए, सिर्फ और सिर्फ, उसके लिए कोई बड़ी किसी से कुछ मांगने की जड़रत नहीं, किसी को ओड देने की जड़रत नहीं, सच, जैशी राम, वंदे मात्रम, बारत माता की जाएं, जल्द मिलेंगे।